नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। थोड़ा सा वीडियो लेट बना रहा हूँ क्योंकि अभी जस्ट फ्री हुआ था, तो यहाँ पे वीडियो की बात कर लेते हैं। अगर यहाँ हम बात करें, आज एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली और गैप डाउन ओपनिंग पूरी बाइंग में कन्वर्ट हो गई है। मार्केट पूरा रिकवर हो गया है। निफ्टी हरे निशान में कामकाज कर रहा है, Bank Nifty स्लाइटली डाउन है। यहाँ पे अभी करंटली देखा जाए तो 75 पॉइंट डाउन है, बट Bank Nifty भी हरे निशान में आ जाएगा। अब यहाँ पे आपके पास अपॉर्चुनिटी क्या है वो उस चीज़ को हम समझते हैं। तो सबसे पहले देखो Option Chain में हमें क्लियरली यहाँ पे एक बार मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ। निफ्टी के Option Chain में दिख रहा है सत्रह छः सौ की जो पुट है वहाँ पे 36.8 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हो गया। इसका मतलब क्या है कि सत्रह छः सौ के आसपास निफ्टी ट्रेड कर रहा है और कहीं ना कहीं अब इसके ऊपर भी ट्रेड करना स्टार्ट कर देगा। कॉल की साइड बात करते हैं तो 50.8 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। अगर सत्रह छः सौ के ऊपर सस्टेनेबल बेसिस पे काम करना स्टार्ट कर गया तो फिर थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग और ऊपर ले जा सकती है निफ्टी को, सत्रह हज़ार छः सौ तीस चालीस तक भी जा सकता है। हालांकि अगर देखा जाए इंटरडे बेसिस पे, अगर मैं चार्ट को एनालिसिस करने की कोशिश करूं यहाँ पे, तो देखो एक जो अपॉर्चुनिटी थी वो तो यहाँ पे ऑलरेडी निकल चुकी है, क्योंकि अब ज़्यादा आपके पास अपॉर्चुनिटी नहीं है। जहाँ तक है वो ये एक टारगेट और यहाँ पे मिल सकता है निफ्टी का, ये वाला जो कि है सत्रह हज़ार छः सौ साठ का, सिर्फ यहीं तक निफ्टी जा सकता है। यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पोटेंशियल है वो थोड़ा सा आप कह सकते हैं वो बहुत ज़्यादा स्लो होगा। तो आपके पास सेकंड हाफ में कोई ज़्यादा बड़ी अपॉर्चुनिटी नहीं रहेगी। अब आपको मार्केट या तो साइडवेज जाता हुआ दिखाई देगा या फिर ये छोटा-छोटा नैरो रेंज में कामकाज करता रहेगा, यानी नीचे आएगा फिर ऊपर जाएगा, नीचे आएगा फिर ऊपर आएगा। एक जो मोमेंटम था रिकवरी का वो पूरा इसने एकदम से कह सकते हैं दो घंटे के अंदर ही यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। बट थोड़ी सी अपॉर्चुनिटी Bank Nifty में है। Bank Nifty को देख लेते हैं यहाँ पे कि Bank Nifty में क्या बन सकता है। देखो Bank Nifty में अपॉर्चुनिटी ये है कि Bank Nifty ने स्टिल अभी भी अगर देखा जाए तो अपने इस लेवल को यानी सैंतीस हज़ार सात सौ अस्सी के लेवल को अभी नहीं निकाला है। चांसेस वेरी हाई कि इसको निकाल सकता है और अराउंड इस लेवल तक जा सकता है, क्योंकि ऑलमोस्ट निफ्टी की बात करें तो निफ्टी ने अपनी पूरी जो गिरावट थी उसको पूरा रिकवर कर लिया है। बट Bank Nifty में स्टिल हंड्रेड पॉइंट की यहाँ पे अभी जगह है। और अगर हम एक कह सकते हैं निफ्टी हरे निशान में काम कर रहा है तो Bank Nifty भी हरे निशान में आने की कोशिश करेगा, जो कि करीब सौ पॉइंट का अभी जो गैप है उसको फिल कर देगा, यानी सौ पॉइंट डाउन है वो कंप्लीट करके हरे निशान में भी कामकाज कर सकता है। तो इस लेवल तक Bank Nifty आ सकता है। तो Bank Nifty में आपके पास अपॉर्चुनिटी मिलेगी, कोई भी डिप आती है आपको अराउंड सैंतीस हज़ार छः सौ तीस बीस की, वहाँ पे आप एक बार बाय करके काम कर सकते हो। और टारगेट आपके पास होगा इस लेवल का हाई, यानी अराउंड मान के चलो सैंतीस हज़ार आठ सौ चालीस आठ सौ पचास के आसपास तक का आपको टारगेट मिल सकता है। अगर डिप मिले तभी खरीदिएगा, यहाँ पे ख़रीदने में थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा रहेगा, बट यहाँ पे अगर आप ख़रीदते हो तो स्टॉप लॉस लगा के कामकाज करिएगा। अगर आप इस लेवल पे ख़रीदते हो यानी सैंतीस हज़ार छः सौ बीस तीस की जोन में, वहाँ पे एक परफेक्टली एक अच्छा लेवल है, स्टॉप लॉस छोटा बनेगा और आपको एक प्रॉफिट भी अच्छा मिल जाएगा। यहाँ से क्या है कि ऑप्शन के प्रीमियम उतनी तेज़ी से जंप ना करें अगर ये बिना डिप के सीधा ऊपर जाता है। अगर डिप आती है तो ऑप्शन के प्रीमियम पहले घटेंगे कॉल साइड के और फिर एक रिकवरी पे बढ़ने के चांसेस रहेंगे। तो आप Bank Nifty पर फोकस कर सकते हो सैंतीस हज़ार नौ सौ तक के टारगेट के लिए कि Bank Nifty में स्टिल अभी जगह है। Nifty के लिए अगर देखा जाए आज का ट्रेंड पॉजिटिव ही है, दिख रहा है क्लियरली, क्योंकि कहीं पे भी इसने अगर देखा जाए अपने किसी भी स्विंग लो को नहीं ब्रेक किया। देखो एक ये रिकवरी आई, ये एक स्विंग लो बना, इसको ब्रेक नहीं किया, फिर ये एक स्विंग लो बना, इसको ब्रेक नहीं किया, फिर एक ये स्विंग लो बना, इसको ब्रेक नहीं किया, फिर एक ये स्विंग, तो कंटिन्यू ये इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में जो रिकवरी है वो सस्टेनेबल है और थोड़ा सा और भी यहाँ पे एक्सटेंड हो सकती है अगर ये स्विंग ब्रेक नहीं होते हैं। इसीलिए मैं आपको Bank Nifty में पार्टिसिपेट करने के लिए बोल रहा हूँ। तो इस पर नज़र रखो, आपको अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है, कोई भी डिप मिलती है तो आप यहाँ पे Bank Nifty में लॉन्ग करके काम कर सकते हो। स्टॉप लॉस आज के दिन का आप मान के चलो सैंतीस हज़ार पाँच सौ का, सैंतीस हज़ार पाँच सौ अगर ब्रेक हो जाता है तो आप एग्जिट कर सकते हो। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधी लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों। जय।